Dark secrets of compounding, the poisonous truth of compounding. Hello guys, welcome to Brain Grain Duniya. दोस्तों, compounding के बारे में आपने कई सारी वीडियोस देखी होंगी। कंपाउंडिंग से लाखों करोड़ों कमाए, कंपाउंडिंग का मैजिक। आज मैं आपको कंपाउंडिंग के dark secrets के बारे में बताने वाला हूं। The poisonous truth of compounding, compounding का जहरीला सच। इसीलिए बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। मान लीजिए सुशील ने 1900 में डो जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज DJIA में $1000 का इन्वेस्टमेंट किया। ईयर 1900 से 2005 तक DJIA का एवरेज एनुअल रिटर्न 7.3% था। 7.3% के एवरेज रिटर्न का यूज करते हुए इन्वेस्टर सुशील का मानना है कि 1900 में इन्वेस्ट किया गया $1000 2005 के एंड तक 17,52,147 हो जाएगा, क्योंकि 7.3% पर एनुअल कंपाउंडिंग $1000 से 2005 के एंड तक 17,52,147 मिलता है। हालांकि ऐसा हुआ नहीं। DJIA 1900 में 66.08 पर स्टार्ट हुआ और 2005 में 10,717.50 पर एंड हुआ। यह 4.92% का मिक्स एवरेज देता है, क्योंकि market returns only compound ratios होते हैं। 1900 की बिगनिंग में DJIA में इन्वेस्ट किए गए $1000 का रिजल्ट 2005 के एंड तक सिर्फ $1,62,547 होगा। तो ऐसा क्या हुआ जिससे कंपाउंडिंग का बेनिफिट नहीं मिल पाया? कंपाउंडिंग लो होने के कई रीजंस होते हैं, जैसे कि effect of negative returns, hidden taxes, SIP negative, ups and downs, debt trap. आइए इन सारे रीजंस को एक एक करके समझते हैं। Number 1, SIP negative. जून के मंथ में SIP से होने वाला इन्वेस्टमेंट 7,350 करोड़ रुपीस के रिकॉर्ड लेवल पर पहुंच गया था। सिप से इन्वेस्टमेंट की पॉपुलैरिटी लोगों के सर चढ़कर बोल रही है। इसकी वजह शेयरों से डबल प्रॉफिट कमाने की डिजायर। हालांकि पिछले कुछ टाइम से सिप के इन्वेस्टर्स को नेगेटिव रिटर्न मिल रहे हैं। ज्यादातर म्यूचुअल फंड एडवाइजर्स का कहना है कि इस सिचुएशन में घबराकर रॉन्ग डिसीजन लेने की बजाय इन्वेस्टर्स को अपने माइंड का यूज करना चाहिए। कभी भी इन्वेस्टर्स को एक साल से कम पीरियड से पहले सिप के रिटर्न का एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। इक्विटी सिप कभी भी शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, लास्ट ईयर कुछ मिड कैप सिप स्कीमों ने 40% का रिटर्न दिया, मगर अब उनका रिटर्न नेगेटिव है। सिप में 5 to 10 years के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। ड्यूरिंग this period market में अप्स एंड डाउन्स रेगुलरली आएंगे। पिछले कुछ सालों में इक्विटी रिटर्न और जीडीपी रेट सेम ही रही है। इसी वजह से इन्वेस्टर्स को सिप बंद नहीं करनी चाहिए। क्या किसी स्कीम का रिटर्न नेगेटिव होने पर दूसरी स्कीम में इन्वेस्ट करना सही होगा? नॉर्मली किसी फंड की परफॉर्मेंस का असेसमेंट करने के लिए 6-7 मंथ्स का पीरियड काफी छोटा है। किसी स्कीम के परफॉर्मेंस का असेसमेंट कम से कम आफ्टर 3 to 5 years किया जाना चाहिए। अगर कोई स्कीम 3 इयर्स के पीरियड में बेंचमार्क इंडेक्स से काफी दूर है तो उसे छोड़ देना ही बेटर है। अपार्ट फ्रॉम this, investors को कई अदर रीजन से भी स्कीम चेंज करनी चाहिए। अगर किसी स्कीम की इन्वेस्टमेंट फिलोसफी बदल गई हो या फंड मैनेजर बदल गया हो तो इन केसेस में आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कशन करके स्कीम बदल सकते हैं। एक स्कीम में कितने टाइम तक सिप से इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है? ज्यादातर फंड हाउस सिप से इन्वेस्टमेंट के लिए एटलीस्ट 6 मंथ्स का पीरियड रखते हैं। इन्वेस्टर अपने गोल को देखते हुए 3 इयर्स, 5 इयर्स या 10 इयर्स का पीरियड चुन सकते हैं। इसके अलावा परपेचुअल ऑप्शन भी सिलेक्ट किया जा सकता है। इसमें एज पर इन्वेस्टर्स विश ही सिप क्लोज होगी। एनुअल अप्रेजल के बाद मेरी सैलरी बढ़ गई है, क्या मुझे इन्वेस्टमेंट्स भी बढ़ानी चाहिए? आपको मार्केट की फ्लक्चुएशन से अफेक्टेड नहीं होना चाहिए। सैलरी बढ़ने के साथ इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाना चाहिए। इसका बेस्ट तरीका है कि जितने परसेंट सैलरी बढ़ी है इन्वेस्टमेंट को भी उतने परसेंट बढ़ाना चाहिए। ध्यान रखिए कि टाइम के साथ साथ एक्सपेंसेस और इन्फ्लेशन दोनों बढ़ते हैं। Number 2, the effect of negative returns. Mutual fund में इन्वेस्टमेंट पर प्रॉफिट होना ना होना कई फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। न्यू इन्वेस्टर्स इनिशियल लॉसेस से घबराकर पैसा विड्रॉ करने की सोचते हैं और कई बार नुकसान कर बैठते हैं। अगर आप न्यू इन्वेस्टर हैं और मार्केट की टेक्निकल चीजों से अवेयर नहीं हैं तो सबसे पहले एक म्यूचुअल फंड एडवाइजर से मिलें और उसकी एडवाइस लें। इसके अलावा अपने रिस्क प्रोफाइल, इन्वेस्टमेंट लिमिट और अपने गोल को लेकर क्लियर रहें। स्टॉक मार्केट कई चीजों पर डिपेंड करता है और कई बार बैड टाइम से भी गुजरता है। जैसे लास्ट ईयर ही कई और ज्यादा इक्विटी म्यूचुअल फंड को लॉस उठाना पड़ा था, लेकिन 1 ईयर का पीरियड इक्विटी इन्वेस्टमेंट पर किसी तरह का डिसीजन लेने के लिए बहुत कम माना गया है। इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू रखना या स्टॉप रखने का डिसीजन लेने से पहले अपनी स्कीम की बीते सालों में परफॉर्मेंस देखें और फिर डिसाइड करें। इसके अलावा आप अपनी म्यूचुअल फंड स्कीम का प्रोफाइल चेक करें और यह देखें कि यह लार्ज कैप, मिड कैप या मल्टी कैप स्कीम है। अपने रिस्क लेने की एपेटाइट देखें और डिसाइड करिए कि क्या आप और रिस्क ले सकने का एपेटाइट रखते हैं या नहीं। इसके बाद ही आपको मार्केट से पैसा विड्रॉ करना है या नहीं डिसाइड हो सकता है। Number 3, hidden taxes. जब गवर्नमेंट ज्यादा पैसा प्रिंट करती है या इंटरेस्ट रेट को कम करती है तो मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ जाती है, जो लॉन्ग रन में इन्फ्लेशन को राइज देता है। इन्फ्लेशन बढ़ने के बाद इस कैश की वैल्यू कम हो जाती है। इन्फ्लेशन बढ़ने के बाद कैश की वैल्यू में जो कमी आती है उस कमी की डिग्री को इन्फ्लेशन टैक्स कहा जाता है। इन्फ्लेशन टैक्स गवर्नमेंट का लगाया हुआ एक्सटर्नल टैक्स नहीं है। यह एक नेचुरल फेनोमेनन है जो प्राइस में कंटिन्यूअस इंक्रीज और करेंसी की वैल्यू कम होने की वजह से होता है। यह गवर्नमेंट डेप्ट या फिस्कल डेफिसिट को रिड्यूस करने की एक इनडायरेक्ट स्ट्रेटजी है और इसे दुनिया भर के पॉलिसी मेकर्स के थ्रू अडॉप्ट किया जाता है। डेप्ट को पे ऑफ करने का ज्यादा डायरेक्ट वे गवर्नमेंट को पैसा कमाना है। जब डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीडीपी में ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज कम होती नजर आती हैं तो गवर्नमेंट इनफ रेवेन्यू जनरेट करके डेप्ट चुकाती है। तो ऐसे सर्कमस्टांसेस में एक ज्यादा इनडायरेक्ट अप्रोच एसेंशियल है और इंडिया में अभी यही हम देख रहे हैं। इन्फ्लेशन टैक्स में गवर्नमेंट या तो एसेंशियल गुड्स पर टैक्स बढ़ाकर या रिजर्व बैंक से और पैसा प्रिंट करने के लिए कहकर प्राइसेस को बढ़ा सकती है। ऐसे टैक्स को बढ़ाने का रिजल्ट यह होता है कि वे प्राइसेस में जनरल इंक्रीज के फॉर्म में कस्टमर्स को ट्रांसफर हो जाते हैं। इंडिया में प्रोडक्शन प्रोसेस का एक मेजर इनपुट फ्यूल है। फ्यूल प्राइसेस बढ़ती हैं तो काफी एक्सटेंट तक ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट बढ़ती है और हमारे डे टू डे एक्सपेंसेस को डायरेक्टली अफेक्ट करती है। यही नहीं, प्रोडक्शन में भी फ्यूल एक यूनिवर्सल इनपुट के फॉर्म में भी काम करता है। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को गांव से अर्बन सेंटर्स में ले जाया जाता है और यह ट्रांसपोर्टेशन डीजल पर डिपेंड करता है। फ्यूल के प्राइसेस में इंक्रीज एग्रीकल्चर सेक्टर को अफेक्ट करती है क्योंकि फार्मर्स को हाई कॉस्ट लगानी पड़ती है और कम प्रॉफिट होता है, इसीलिए वे कॉस्ट को कंज्यूमर्स को बढ़ी हुई प्राइस के फॉर्म में पास कर देते हैं। मान लीजिए आपके पॉकेट में 100 रुपीज हैं। जब इन्फ्लेशन कम होता है तो आप पोटेंशियली उस 100 रुपीज से 2 kg rice खरीद सकते हैं, लेकिन जब गवर्नमेंट फ्यूल पर या बेसिक खाने के आइटम पर टैक्स बढ़ाती है तो वही 100 रुपीज आपको हायर प्राइस पर 1 kg rice दिला पाएंगे। अब इमेजिन कीजिए यह सभी गुड्स के साथ हो रहा है। यह एक जनरल इन्फ्लेशन है, तो गवर्नमेंट इन्फ्लेशन बढ़ाने के लिए फूड और फ्यूल पर टैक्स क्यों लगाती है? गवर्नमेंट ऐसा गवर्नमेंट डेप्ट की रियल वैल्यू को इरेज करने के लिए करती है। मान लीजिए कि इन्फ्लेशन के होने से पहले हम राइस खरीदने के लिए 100 रुपीज उधार लेते हैं, इससे हम 2 kg rice खरीद सकते हैं। इसी बीच गवर्नमेंट ने फ्यूल के प्राइस में इंक्रीज किया, जिससे प्राइस का जनरल लेवल बढ़ गया। जब हमने बोरोड पैसे को पे बैक किया तो वह उतने ही पैसे में 2 kg rice नहीं खरीद सका। इस बीच क्या हुआ कि सभी गुड्स के प्राइस बढ़ गए। इससे आपको यानी बोरोड को बेनिफिट हुआ और आपके नेबरिंग लेंडर को लॉस। अब अगर हम इस कॉन्सेप्ट को पूरी इकोनॉमी पर अप्लाई करते हैं तो फ्यूल के प्राइसेस में इंक्रीज गवर्नमेंट से एक स्ट्रेटजी है जिसे गवर्नमेंट अपने गवर्नमेंट डेप्ट को पे ऑफ करने की नीड के चलते इंप्लीमेंट करती है। इन अदर वर्ड्स, अब गवर्नमेंट वह बोरोवर है जिसे इकोनॉमी में इन्फ्लेशन से बेनिफिट होता है। इसे पार्टली यह पता चलता है कि क्रूड ऑयल प्राइसेस में कमी के बावजूद फ्यूल के प्राइसेस में कंटिन्यूस राइज होता है। इसके अलावा यह स्ट्रेटजी उन स्टेट से भी अडॉप्ट की जाती है जिनके पास फ्यूल पर वैट लगाने की पावर होती है, जिसके कुछ ईयर्स में और इस ईयर फ्यूल के प्राइसेस में कंटिन्यूस इंक्रीज गवर्नमेंट डेप्ट के मिसमैनेजमेंट को भी रिफ्लेक्ट करता है। Number 4, ups and downs. Market analysts का कहना है कि जब शेयर मार्केट में गिरावट हो तो इन्वेस्टर को पैनिक होकर कोई स्टेप नहीं उठाना चाहिए। रिसेशन के रीजंस को एनालाइज करके अपना इन्वेस्टमेंट प्लान बनाना चाहिए। मार्केट में all the time better investment की अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होती हैं, जरूरत बस उन्हें रिकॉग्नाइज करने की होती है। दुनिया भर में इक्विटी मार्केट में इस समय हलचल मची है। अमेरिकी फेडरल रिजर्व से इंटरेस्ट रेट्स में इंक्रीज करने की पॉसिबिलिटी से मार्केट स्केर्ड है। MSCI Asia Pacific index 2 weeks में 5% टूट चुका है। इंडिया में भी शेयर मार्केट में पिछले कुछ दिनों में टर्मॉइल जारी है। जिन इन्वेस्टर्स के करंटली अपने गोल्स अचीव नहीं हो रहे हैं वे पैनिक ना हो और मार्केट से बाहर ना आए। अमोल जोशी का कहना है कि मार्केट ऑफन पहले से होने वाले इवेंट्स को डाइजेस्ट कर लेता है। जब वो इवेंट होता है तो उसका असर मार्केट पर फिर कम होता है। जो लोग SIP या STP के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं वो लमसम बेसिस पर करंट लेवल पर एडिशनल इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। उनको शेयरों की प्राइस में गिरावट का बेनिफिट मिलेगा। स्ट्रॉन्ग बिजनेस मॉडल वाले IPO में इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टर इस गिरावट में अच्छे शेयरों को चूज कर सकते हैं जिनका बिजनेस मॉडल स्ट्रॉन्ग है और जिनके फंडामेंटल में कोई चेंज नहीं आया है। रिसेंटली लिस्टेड नायका का शेयर प्राइस अपने हाई से 21% टूट गया है। हालांकि यह स्टॉक अभी भी अपने इश्यू प्राइस से 48% ऊपर है। इसी तरह जोमेटो का स्टॉक अपने हाई से 41% स्लिप हो गया है, लेकिन अभी भी यह अपने इश्यू प्राइस से 31% ऊपर है। स्टॉप लॉस माइंड में रखें। HDFC securities के दीपक जसानी का कहना है कि इन्वेस्टर्स को किसी IPO में बड़े लॉस से बचने के लिए अपने माइंड में मेंटल स्टॉप लॉस बनाए रखना चाहिए। इसका मतलब यह है कि यह पहले से ही डिटरमिन कर लेना चाहिए कि किसी IPO में कितना लॉस आप बियर करेंगे और कब एग्जिट होंगे। इससे आप किसी एक IPO में स्टक नहीं रह जाएंगे। जरूरत पड़ने पर आप लॉस देने वाले IPO से निकलकर ज्यादा बेटर IPO में पैसा लगा सकेंगे। जो बिजनेस मॉडल समझ ना आए उससे रहें दूर। फाइनेंशियल एडवाइजर दीपक जासानी का कहना है कि इन्वेस्टर्स को उन कंपनियों के IPO को लेकर कॉन्शियस रहना चाहिए जिसका बिजनेस मॉडल उनको समझ में नहीं आता। पिछले कुछ वीक्स के टाइम पेटीएम के शेयर्स में 17% की गिरावट देखने को मिली है। इस समय यह स्टॉक अपने इशू प्राइस से 57% नीचे कारोबार कर रहा है। नंबर 5, डेब्ट ट्रैप। हर कोई लोन लेने से बचना चाहता है, लेकिन कभी सर्कमस्टांसेस ऐसे बन जाते हैं कि हमें लोन लेना पड़ता है। डेब्ट को स्मार्टली मैनेज करना वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसा नहीं किया गया तो कर्ज जी का जंजाल बन जाता है और आप इसमें ट्रैप होते चले जाते हैं। आज के टाइम में चाहे आप अपना ड्रीम हाउस बनाना चाहते हो, बच्चों को अच्छी एजुकेशन दिलाना चाहते हो या फिर व्हीकल खरीदना हो, लोगों को किसी न किसी काम के लिए लोन लेने की जरूरत पड़ ही जाती है। लेकिन कभी-कभी यह डेब्ट बड़ी ट्रबल का कॉज बन जाता है। अगर आपके सामने कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए तो बिल्कुल पैनिक ना हो। आपको डेब्ट ट्रैप से निकलने के लिए बस कुछ टिप्स का ध्यान रखना है। दोबारा लोन लेना नहीं है ऑप्शन। जब आप एक डेब्ट ट्रैप में फंस जाते हैं तो आपके पास एक नया लोन लेकर पुराने लोन को पे ऑफ करने का कोई तरीका नहीं है, क्योंकि EMI payments आपके सिबिल स्कोर पर बैड इंपैक्ट डालती है। आपकी सिबिल रिपोर्ट के बिगड़ने की वजह से दूसरा लोन मिलना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। स्ट्रेटेजिकली करें काम। अगर आप एक डेब्ट ट्रैप में फंस गए हैं तो अपने डेब्ट के लिए पे ऑफ करने के लिए एक स्ट्रेटेजी बनाएं। अपने सभी डेब्ट्स की एक लिस्ट प्रिपेयर करें, फिर डिसाइड करें कि आपको किस लोन को परस्यू करना चाहिए। प्रायोरिटी के बेसिस पर आप सभी टाइप्स के डेब्ट्स को डिवाइड कर लीजिए। सबसे बड़ा और हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट डेब्ट पहले पे ऑफ किया जाना चाहिए, जैसे क्रेडिट कार्ड डेब्ट या बिल। बैंक के लिए हेल्प। अगर आप एक फाइनेंशियल क्राइसिस में हैं और एग्जिस्टिंग लोन इंस्टॉलमेंट के लिए भी पे नहीं कर सकते तो ऐसे टाइम में आपको अपने बैंक ऑफिशियल्स को अपनी करंट फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में बताना होगा। इसके साथ ही उन्हें लोन रीपे करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम देने की डिमांड कर सकते हैं। इस तरह आप ईएमआई प्रेशर को कम करने में कैपेबल होंगे। इसके अलावा और टाइम पा सकेंगे। आप इनकम अर्न करने के लिए मोर ऑप्शन फाइंड करने में कैपेबल होंगे। रियल एस्टेट का ले सहारा। अगर आपको कहीं से भी एनी अदर लोन नहीं मिलता है तो ऐसे टाइम में आपकी रियल एस्टेट फाइनेंशियल क्राइसिस को हैंडल करने में हेल्प कर सकती है। आप डेप्ट को पे ऑफ करने के लिए अपनी सेविंग का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपने शेयर्स में इन्वेस्ट किया है तो उनकी हेल्प से आप डेप्ट क्राइसिस से छुटकारा पा सकते हैं। गोल्ड भी है यूजफुल। डेप्ट से बाहर निकलने के लिए एज अ सोल्यूशन आप एक गोल्ड लोन ऑप्शन भी चुन सकते हैं। आप गोल्ड ज्वेलरी और कॉइन्स के अगेंस्ट इजीली लोन ले सकते हैं। यह आपके एसेट का यूज करने के लिए बेस्ट और फास्टेस्ट ऑप्शन है। लोन के लिए अराउंड 8 to 15% interest पे किया जाना चाहिए। इसीलिए अगर आपके पास हाई इंटरेस्ट के साथ लोन है तो आप इसको पे करने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। कंपाउंडिंग के नेगेटिव इफेक्ट्स पर काबू पाइए। सक्सेसफुल इन्वेस्टर समझते हैं कि उन्हें इसके नेगेटिव इफेक्ट से डील करते हुए कंपाउंडिंग की पावर का यूज करना चाहिए। यह strategy like many other investors को डिसिप्लिन अप्रोच अपनाने और अपना होमवर्क करने के लिए कहती है। स्टडीज के अकॉर्डिंग स्टॉक के प्राइस में कुछ चेंज मार्केट ट्रेंड्स की वजह से होते हैं। यह पहचानना कि market long term, multi year, bullish या बेरिश के ट्रेंड में है या नहीं, फिर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग इन्वेस्ट करें। यह शॉर्ट टर्म के पैटर्न के लिए भी ट्रू है। कंपाउंडिंग के नुकसान को दूर करने के लिए एक इन्वेस्टर को अपने पोर्टफोलियो का नॉलेज होना चाहिए। आपको मार्केट के ट्रेंड्स को आइडेंटिफाई करने के साथ साथ सुटेबल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज की आइडेंटिफिकेशन करने की कैपेबिलिटीज हासिल करनी होगी। कंपाउंडिंग के नुकसान को ओवरकम करना और मार्केट को आउट परफॉर्म करना एक एक्सट्रीमली रिवॉर्डिंग एक्सपीरियंस हो सकता है। आफ्टर ऑल आपका पैसा ही एट स्टेक है। Thank you brain grain family. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को इमीडिएटली सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर ऐसा कोई भी टॉपिक जिस पर आप हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। जल्द ही मिलते हैं एक और शानदार वीडियो के साथ। Good bye.